हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है विनय और आप देख रहे हैं विनय की पाठशाला। आज हम लोग इस वीडियो में कक्षा छः गणित अभ्यास 10 बी के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। तो उसमें जो कॉन्सेप्ट प्रयोग में लाए जाएंगे उसको हम लोग पहले देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे अभाज्य संख्याओं की। तो अभाज्य संख्याएं क्या होती है, परिभाषा हमने यहाँ पे लिख रखी है। वे संख्याएं जिनके सिर्फ दो अपवर्तक, एक और वो स्वयं की संख्या होते हैं, उनको हम लोग अभाज्य संख्याएं कहते हैं। ये मेन परिभाषा इसकी होती है। जैसे मान लो हमने सात लिखा, सात में किसका किसका भाग जाएगा, एक का भाग जाएगा और या फिर वो संख्या जो सात है उसका भाग जाएगा। तो ये दो संख्याएं हो गई, ठीक है। इसी प्रकार जैसे अगर हम कहें छः, तो छः में एक का भी भाग जाएगा, दो का भी भाग जाएगा, दुत्ती छः, तीन का भी भाग जाएगा, तीन दूनी छः, और छः जो संख्या है उसका भी भाग जाएगा। तो यहाँ पे कितनी संख्याएं हो गई, एक दो तीन चार। इसका मतलब छः हमारी अभाज्य संख्या नहीं है और सात हमारी अभाज्य संख्या है, ठीक है। ये बात स्पष्ट हो गई। एक परिभाषा और बहुत सी कॉमन रहती है कि वह संख्या जो सिर्फ एक से या फिर स्वयं से विभाजित हो अभाज्य संख्या कहलाती है, ठीक है। जैसे दो तीन पाँच सात ग्यारह आदि। अब यहाँ पे प्रश्न ये उठता है कि एक हमने क्यों नहीं लिखा, तो ये नोट आप हमेशा याद रखो कि एक हमारी अभाज्य संख्या नहीं होती है। क्यों नहीं होती है देखते हैं। अगर हम एक लिखेंगे तो एक में सिर्फ एक का ही भाग जाएगा और दूसरी कोई संख्या ऐसी नहीं है जिसका भाग एक में चला जाए। जबकि परिभाषा में हमने आपको बताया था जिसमें दो अपवर्तक, एक और वो संख्या दो अलग अलग होने चाहिए। यहाँ पे सिर्फ हमारा एक अपवर्तक आ रहा है, इसलिए एक हमारी अभाज्य संख्या नहीं है। सबसे छोटी अभाज्य संख्या हमारी होती है दो से शुरुआत, ठीक है। तो ये बात आप याद रखिए, कंपटीशन में पूछा जाता है। अब बात हम लोग कर लेते हैं अभाज्य गुणनखंड और गुणनखंड वृक्ष की। तो अभाज्य गुणनखंड क्या होंगे देखते हैं। जैसे हमने यहाँ पे संख्या लिखी पंद्रह, अब पंद्रह के गुणनखंड क्या होंगे, पाँच और तीन, ठीक है। यहाँ पे पाँच भी हमारी अभाज्य संख्या है, तीन भी हमारी अभाज्य संख्या है, इसका मतलब ये पाँच और तीन हमारे इसके अभाज्य गुणनखंड हो गए, ठीक है। अगर हम यहाँ पे लिखें बारह संख्या और इसके हम गुणनखंड कर दें छः दूनी बारह, छः और दो, तो यहाँ पे आप देखेंगे छः का भी भाग जा रहा, दो का भी भाग जा रहा, लेकिन यहाँ पे दो हमारी अभाज्य संख्या है लेकिन छः अभाज्य संख्या नहीं है, तो इसका मतलब इसके हमारे अभाज्य गुणनखंड नहीं हुए, ये भाज्य है, इसका मतलब छः को भी हम काटेंगे, ठीक है। तो छः को दो दुत्ती छः, तो दो और तीन। अब यहाँ पर क्या हुआ, दो तीन दो, ये हमारे उसके हो गए अभाज्य गुणनखंड। मतलब लास्ट में जो संख्याएं आए गुणनखंड में वो अभाज्य संख्याएं होनी चाहिए, तो वो अभाज्य गुणनखंड कहलाएंगे। और ये जो इस तरीके से वृक्ष तैयार होता है ये अभाज्य गुणनखंड का वृक्ष कहलाता है। जैसे यहाँ पे देखो एक संख्या हमने ली है बत्तीस, तो बत्तीस का हम गुणनखंड अब वृक्ष तैयार करें, आठ चौको बत्तीस, तो आठ हो गया, चार हो गया, ठीक है। अब ये भाज्य संख्याएं हैं तो ये भी किसी से कटेंगी, आठ चार दूनी आठ, चार दो, और ये चार किसके, दो दूनी चार।
ठीक है, अब देखो यहाँ पे क्या हुआ, दो दो दो, ये तो अभाज्य संख्या हो गई, चार अभी भी कटेगी किससे, दो से, तो दो दूनी चार, तो ये जो हमारे दो दो दो, ये दो ही आए इसमें सभी, तो ये हमारा क्या हो गया, अभाज्य गुणनखंड हो गया और ये गुणनखंड वृक्ष हो गया। अब यहाँ पे अगर हम बत्तीस को लिखें तो कैसे लिखेंगे, बत्तीस बराबर एक दो तीन चार दो है पाँच बार, दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो, तो ये हमारे अभाज्य गुणनखंड निकल के आ गए गुणनखंड वृक्ष की सहायता से। ठीक है, तो ये कॉन्सेप्ट हो गया। और अब हम लोग चलते हैं एक्सरसाइज की तरफ और देखते हैं आज का प्रश्न नंबर एक। तो यहाँ पे हमारा पहला प्रश्न दिया गया है कि नौ के अभाज्य गुणनखंड बताइए। तो नौ कोई संख्या लिखिए, उस किसके पहाड़े में आएगा, तीन के पहाड़े में आएगा, तीन तिया नौ, और ये तीन आपस में स्वयं में कैसी संख्या है, अभाज्य संख्या है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे नौ बराबर तीन गुणे तीन, यही हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है, दूसरा प्रश्न हमारा यहाँ पे है, यदि किसी संख्या के अभाज्य गुणनखंड दो दो और तीन है तो संख्या बताइए। तो यहाँ पे देखो अभाज्य गुणनखंड कितने हैं, दो दो और तीन, इन सबका कर देंगे गुणा, जो भी अभाज्य गुणनखंड आते हैं उनका गुणा कर देते हैं तो वो संख्या हमें मिल जाती है। दो दूनी चार, चार तिया बारह, यही हमारी आ गई संख्या। संख्या कितनी निकल के आ गई, बारह, यही हमारा आ गया आंसर। ठीक है, आगे हमारा प्रश्न नंबर तीन दिया गया है कि एक संख्या के गुणनखंड आठ और तीन है, उसके अभाज्य गुणनखंड बताइए। यहाँ पे देखो आठ और तीन, तो आठ तिया कितना हो गया, चौबीस हो गया। ठीक है, चौबीस के हमें करने हैं अभाज्य गुणनखंड, तो इसमें देखो आठ आ गया, तीन आ गया। यहाँ पे तीन तो हमारी अभाज्य संख्या है, लेकिन आठ हमारी अभाज्य संख्या नहीं है, तो आठ किसके पाड़े में आएगा, चार दूनी आठ, तो चार आ गया, दो आ गया। अब यहाँ पे देखो दो तो हमारी अभाज्य हो गई, लेकिन चार अभाज्य भी नहीं है, तो इसके लिए चार किसके पाड़े में आएगा, दो के पहाड़े में, तो दो दूनी चार। तो अब यहाँ पे क्या निकल के आएगा, दो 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 तीन, ये होंगे हमारे इसके अभाज्य गुणनखंड, अर्थात चौबीस बराबर कितना आ जाएगा, दो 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 गुणे तीन, तीन दूनी छः दूनी बारह दूनी चौबीस, और यही आ गया हमारा आंसर। तो ये था हमारा प्रश्न नंबर तीन। और अब चलते हैं प्रश्न नंबर चार पर। तो बच्चों यहाँ पे हमारा चौथा प्रश्न है कि यहाँ साठ के लिए दो भिन्न भिन्न गुणनखंड वृक्ष दिए गए हैं, इनमें अज्ञात संख्याओं को अपने अभ्यास पुस्तिका पर लिखिए। तो देखो गुणनखंड वृक्ष में क्या होता है, गुणनखंड किए जाते हैं। जैसे साठ, तो साठ किसके पहाड़े में आ सकता है, छः के या दस के, छः दहाई साठ या दस छक्का साठ, तो छः और दस हो गए। ठीक, अब छः किसके पहाड़े में आएगा, दो के या तीन के, दुत्ती छः या तीन दूनी छः, तो यहाँ पे दो होगा, यहाँ पे क्या होगा तीन, दुत्ती छः। ठीक है, तो एक तो ये भर गया। इसी तरीके से इधर साठ दस के में आए तो दस छक्का साठ, अब दस किसके पहाड़े में आएगा, पाँच के या दो के, पाँच दूनी दस, तो ये दो इसमें आ जाएगा। कंप्लीट हो गया। इधर देखो तो इधर साठ किसके पहाड़े में आएगा? तीस के पहाड़े में आ सकता है, तो तीस दूनी साठ, तो इधर दो आ गया, ठीक। इसी तरीके से इधर दस के पहाड़े में तीस आएगा तो दस दिया तीस, तीन आ गया इधर। इसी तरीके से दस किसके पहाड़े में आएगा? दो के या पाँच के, पाँच दूनी दस या दो पंचे दस, तो पाँच और दो, तो इसमें पाँच आ गया, दो आ गया, तीन आ गया, दो आ गया। इस तरीके से ये हमारा गुणनखंड वृक्ष जो है कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब हम लोग पांचवें प्रश्न पे चलते हैं, वो है हमारा चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या लिखिए और उसे अभाज्य गुणनखंड के रूप में व्यक्त कीजिए। तो चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या कितनी होती है? तो ये होगा हमारा नौ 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 चार बार नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे। अब इसके गुणनखंड निकालने के दो तरीके होते हैं, एक तो या तो गुणनखंड वृक्ष की सहायता से या हम इसके गुणनखंड करके। तो एक तो देखो ये नौ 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 हमने लिख लिया, अब इसमें तीन का भाग जाएगा तो तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, फिर से इसमें तीन से भाग जाएगा, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन। अब ग्यारह सौ ग्यारह में ग्यारह से भाग जाएगा, ग्यारह एकम ग्यारह, एक में जाएगा नहीं, शून्य, ग्यारह एकम ग्यारह, एक सौ एक में किसी का भाग जाएगा नहीं तो एक सौ एक का ही जाएगा। तो इस तरीके से ये हमारे गुणनखंड हो गए। क्या आएंगे? नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे बराबर ये कितने हो गए? तीन गुणे तीन गुणे ग्यारह गुणे एक सौ एक, यही हमारा आ जाएगा आंसर। दूसरा तरीका ये है कि हम गुणनखंड वृक्ष तैयार कर दें, तो वो कैसे होगा? नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे, अब ये किसके पहाड़े में आएगा? तीन के, तो एक में तीन आ जाएगा, एक में आ जाएगा तीन हज़ार तीन सौ तैंतीस। अब ये तीन हज़ार तीन सौ तैंतीस तीन और ग्यारह सौ ग्यारह आएगा इसमें। अब इसी तरीके से ग्यारह सौ ग्यारह, एक में ग्यारह आएगा और एक में एक सौ एक आएगा। तो ये इस तरीके से हमारा गुणनखंड वृक्ष तैयार हो गया। जो भी तरीका आपको अच्छा लगे आप प्रयोग में लाए। वैसे ये तरीका जो है इसी का हम लोग जनरली प्रयोग करते हैं। तो ये था हमारा प्रश्न नंबर पाँच और अब चलते हैं प्रश्न नंबर छह। यहाँ पे हमारा छठवां प्रश्न है कि पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या लिखिए और उसे अभाज्य गुणनखंड के रूप में व्यक्त कीजिए। यहाँ पे पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या होगी? पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या हमारी एक और उसके आगे चार जीरो, यानी दस हज़ार हमारी सबसे छोटी संख्या पाँच अंकों की होगी। अब इसके अभाज्य गुणनखंड जब कोई भी विधि ना दी जाए ना तो हम लोग भाग विधि से अभाज्य गुणनखंड निकाल देते हैं। दस हज़ार लिख लिया, दो से भाग देंगे, दो पंचे दस और ये तीन जीरो, पुनः दो से भाग देंगे तो दो दूनी चार एक, दो पंचे दस, दो जीरो, पुनः दो से भाग देंगे, दो एकम दो, दो दूनी चार, दो पंचे दस, जीरो, पुनः दो से भाग देंगे, दो छक्का बारह, दो दूनी चार, दो पंचे दस। यहाँ पे अंत में पाँच आ गया तो दो से भाग जाएगा नहीं, पाँच से भाग जाएगा, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, पचम पच्चीस, पुनः पाँच से भाग देंगे तो पाँच दूनी दस, दो बचे पच्चीस हो गए, पचम पच्चीस, पुनः पच्चीस में पाँच से भाग देंगे, पाँच पंचे पच्चीस, इधर पाँच एकम पाँच, तो ये आ गए। तो हम यहाँ पे लिख देंगे दस हज़ार बराबर एक दो तीन चार, दो आया चार बार, एक दो तीन चार, और पाँच कितनी बार आया, चार बार पाँच आया, पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच। तो ये हो गए हमारी पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या और उसके अभाज्य गुणनखंड। तो ये था प्रश्न नंबर छः और अब चलते हैं प्रश्न नंबर सात पर। वो है हमारा कि सत्रह सौ अट्ठाईस के अभाज्य गुणनखंड भाग विधि से ज्ञात कीजिए। यहाँ पे दिया है भाग विधि, तो भाग विधि हम लगा देंगे। सत्रह सौ अट्ठाईस अंत में है आठ, दो के पहाड़े में आता है तो दो से भाग देंगे, दो अट्ठे सोलह, एक बारह, दो छक्का बारह, दो चौको आठ, पुनः दो से भाग देंगे, दो चौको आठ, दुत्ती छः, दो दूनी चार, अंत में दो है पुनः दो से दो दूनी चार, तीन में दो एकम दो, दो छक्का बारह, पुनः दो से भाग जाएगा, दो एकम दो एक में जाएगा ना जीरो, दो अट्ठे सोलह, पुनः दो से भाग देंगे, दो पंचे दस, दो चौको आठ, पुनः दो से भाग देंगे, दो दूनी चार, दो सत्ते चौदह, सत्ताईस में दो से नहीं तीन से भाग जाएगा, तीन निम सत्ताईस, और नौ में भी तीन से भाग जाएगा, तीन तीन नौ, अंत में तीन में भी तीन से भाग जाएगा, तीन एकम तीन। तब तक भाग देते हैं जब तक अंत में एक नहीं आ जाता है। अब यहाँ पे हम लिख देंगे सत्रह सौ अट्ठाईस बराबर एक दो तीन चार पाँच छः, दो आया है छः बार, एक दो तीन चार पाँच छः, और तीन आया है तीन बार, गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन। तो ये आ गए सत्रह सौ अट्ठाईस के बाद गुणनखंड। I hope जिसको हमने भाग विधि से निकाला है, I hope कि आप लोग इसको समझ गए होंगे। और अब हम लोग चलते हैं प्रश्न नंबर आठ पर। तो यहाँ पे हमारा आठवां प्रश्न है कि निम्नांकित संख्याओं के अभाज्य गुणनखंड ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे संख्याएं दी गई हैं, अभाज्य गुणनखंड निकालने हैं और हम भाग विधि से इनको निकालने जा रहे हैं। ठीक है, सबसे पहले संख्या है एक सौ बारह, तो एक सौ बारह आखिरी में दो है तो दो से भाग देंगे, दो पंचे दस, दो छक्का बारह, पुनः दो से भाग देंगे, दो दूनी चार, दो अट्ठे सोलह, पुनः दो से भाग देंगे, दो एकम दो, दो चौको आठ, पुनः दो से भाग देंगे तो दो सत्ते चौदह, अंत में सात में सात से भाग जाएगा, सात एकम सात। तो यहाँ पे हम लिख देंगे एक सौ बारह बराबर एक तीन चार, दो कितनी बार आया है, चार बार, और सात कितनी बार आया है, एक बार। तो यही हो गए हमारे एक सौ बारह के अभाज्य गुणनखंड। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं एक सौ बीस, तो इसमें भी दो से चला जाएगा भाग, दो छक्का बारह शून्य, दो से भाग जाएगा दुत्ती छः शून्य, पुनः दो से जाएगा दो एकम दो, दो पंचे दस, पुनः तीन से जाएगा तीन पचे पंद्रह, अंत में पाँच से जाएगा पाँच एकम पाँच। यहाँ पे इसके गुणनखंड एक सौ बीस बराबर एक दो तीन, दो आया है तीन बार, एक बार आया है तीन, एक बार आया है पाँच, ये हो गए एक सौ बीस के। अब एक सौ पैंतीस के गुणनखंड निकालने, इधर लिख लेते हैं। यहाँ अंत में पाँच है तो पाँच से पाँच दूनी दस, पाँच सत्ते पैंतीस, तीन निम सत्ताईस, नौ का नौ किसके पहाड़े में आता है, तीन के पहाड़े में, तो, तो तीन तिया नौ, तीन एकम तीन। तो इस तरीके से एक सौ पैंतीस बराबर पाँच एक बार और तीन है तीन बार। तो ये आ गए अभाज्य गुणनखंड 135 के। अब हम लोग 140 के गुणनखंड देखते हैं। इसमें शून्य यानी दो से दो सत्ते चौदह, जीरो, दो से दुत्ती छः, दो पंचे दस, पाँच से पाँच सत्ते पैंतीस और अंत में सात से सात एकम सात। एक सौ चालीस के गुणनखंड हो जाएंगे दो गुणे दो गुणे पाँच गुणे सात।
ये काम करेगा।
इधर संख्या दी गई है एक सौ पचास, थोड़ा सा हम आगे लिख लेते हैं। आखिरी में शून्य दो से जाएगा, दो सत्ते चौदह, एक दो पंचे दस, पुनः अब दो से जाएगा नहीं क्योंकि पाँच आ गया अंत में, तो पाँच से जाएगा, पाँच एकम पाँच, दो पच्चीस हो गया, पचम पच्चीस, पाँच से पाँच दिया पंद्रह, तीन एकम तीन। तो एक सौ पचास के गुणनखंड हो गए दो गुणे पाँच गुणे पाँच गुणे तीन। अभी एक संख्या के गुणनखंड होना बाकी है बारह सौ अट्ठाईस, अंत में आठ है तो दो से जाएगा, दो छक्का बारह, दो एकम दो, दो चौको आठ, पुनः चार है यानी दो से दो तीन छः, जीरो दो सत्ते चौदह, तीन सौ सात। तो तीन सौ सात में किसी का भाग नहीं जाएगा तो ऐसे ही लिखा जाएगा। अब बारह सौ अट्ठाईस बराबर दो गुणे दो गुणे तीन सौ सात, तो ये आ गया हमारा आंसर। तो इस तरीके से आपने देखा ये सारे अभाज्य गुणनखंड हमारे निकल के आ गए और ये हमने किस विधि से निकाले, भाग विधि से निकाले। तो ये था हमारा प्रश्न नंबर आठ और अब हम लोग चलते हैं प्रश्न नंबर नौ पर। तो बच्चों यहाँ पर हमारा प्रश्न नंबर नौ है कि अस्सी और नब्बे के बीच अभाज्य संख्याएं हैं। ऑप्शन दिए गए हैं चार, इक्यासी और तिरासी, इक्यासी और नवासी, तिरासी सतासी, तिरासी और नवासी। अभाज्य संख्याएं पूछा है, इक्यासी में नौ निम्न इक्यासी होता है, इसका मतलब ये भी गलत है, ये भी गलत है। यहाँ पे सतासी में भाग चला जाएगा तीन का, कैसे, तीन दूनी छः, दो बचा सत्ताईस हुआ, तीन निम्न सत्ताईस, तो उनतीस में गुणा अगर हम तीन का कर देंगे तो सतासी आ जाएगा, इसका मतलब ये भी गलत हो गया। बचा कौन सा, चौथा ऑप्शन, चौथा ऑप्शन, तो ये हमारा सही हो गया। ठीक है, आगे प्रश्न नंबर दस हमारा दिया गया है कि रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला है वे संख्याएं दो या दो से अधिक अपवर्तक होते हैं भाज्य संख्याएं कहलाती हैं। अब यहाँ पे देखो प्रश्न ने कुछ कंफ्यूजन क्रिएट कर दिया, क्योंकि दो से अधिक कह दिया इसलिए हमने इसको भाज्य संख्याएं लिख दिया, लेकिन ये नहीं लिखना चाहिए था शब्द दो, क्योंकि दो अगर होते हैं तो अगर जैसे सात है तो सात में भी तो दो अपवर्तक होते हैं, एक और सात, लेकिन ये हमारी अभाज्य संख्या होती है, एक और स्वयं की संख्या। आगे लिखा भी है दूसरे, दूसरे प्रश्न में, वे संख्याएं जिनके अपवर्तक एक और वह स्वयं संख्या हो तो वह संख्या होती है, वह संख्या हमारी कौन सी होती है, अभाज्य संख्या होती है। ठीक है, तो मैंने जो परिभाषा बताई है वो ये है कि अगर दो अपवर्तक हो तो हमारी अभाज्य हो जाएगी, दो से अधिक होगी तो भाज्य हो जाएगी। तो अगर ये यहाँ से दो हट जाए तो प्रश्न ज़्यादा आसान हो जाए।
प्रश्न नंबर तीसरा है, एक ना तो भाज्य है और ना ही अभाज्य है। क्यों? क्योंकि इसमें एक ही अपवर्तक होता है, जबकि दो होने चाहिए तभी हम डिसाइड कर पाएंगे वो भाज्य है या अभाज्य है। ठीक है, चौथा प्रश्न है, एक संख्या के अपवर्त्य सात, सात दूनी चौदह, सात तिया इक्कीस, सात चौको अट्ठाईस। अब यहाँ पे प्रश्न में देखो चौबीस लिखा है, वो बिल्कुल गलत लिखा है, चौबीस नहीं होगा अट्ठाईस ही होगा। सात चौको अट्ठाईस अप टू डॉट डॉट है तो वो संख्या हमारी क्या होगी, तो ये सात के पहाड़े में आते हैं तो वह संख्या हमारी सात होगी और यही आ जाएगा हमारा आंसर। तो ये था हमारा प्रश्न नंबर दस। I hope कि आप लोग इसको समझ गए होंगे। इसी के साथ हमारी कंप्लीट होती है exercise 10b। वीडियो पसंद आने पर इसको लाइक करें, दोस्तों के बीच में शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसको सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई एक्सरसाइज के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।